So guys Facebook अपने users के लिए नेने feature launch करता रहता है तो इस बार का क्या नेया feature है वोई मैं आपको बताने वाला हूँ नमश्कार दोस्तों मैं हूँ आपको दोस्त Harry और आप देख रहे है Harry9070 So guys इसके लिए हम अपने screen पे आ चुके हैं तो सबसे पहले आपको अपना Facebook ओपन कर लेना है Facebook ओपन करने के बाद आपको यहाँ अपने profile पे क्लिक करना है चाहे तो आप directly यहाँ से भी open कर सकते हैं यहाँ फिर यहाँ 3D पे जाके भी क्लिक कर सकते हैं तो guys आप देख सकते हैं screen पे मेरी यह 3D wallpaper लगा हुआ है पिछे background में cover photo पे तो यह Facebook का नया feature आया है किस तरह से लगना है यह यही मैं आपको बताने वाला हूँ और यह profile pic के उपर जो बनाया हुआ है यह भी कैसे बनता है यह भी मैं आपको बताऊंगा तो सबसे पहले तो आपको यह cover photo जो है 3D में लगानी है कैसे यह बता दे तो उसके लिए आपको यहाँ क्लिक करना है यहाँ क्लिक करने के बाद आपको यहाँ सबसे नीचे option नजर आएगा select artwork यहाँ क्लिक कर दीजिए तो उसके बाद यहाँ आपको कुछ options आ जाएगे जैसे कि यह pick है यह सिर्फ pick होगी यह 360 नहीं होगी मुलब 3D नहीं होगा और यह वीडियो है यह वीडियो की तरह चलेगी इस पर आप क्लिक करके देख सकते हैं यह play कर रहा हूँ है यह सिर्फ इस तरह से water चलेगा पत्थ्र होगी उपर है और उसके बाद यह 360 जा रही है इसको select करते हैं तो यह 360 चलेगी यह देखिए वाव कितना अच्छा है वर्फीले पहाड दूर से सूरिज दिखाई दे रहा है उसके बाद यह स्लेकर्स पर आप कि यह कुछ फोटोस पर दिया हुआ है लोड़े यह सभी लिविए 360 में 3D में तो आप यहां से इस तरह से स्लेक्ट कर सकते हैं यह देखिए कि अच्छा दिख रहा है कि क्या बात है कि मैं इसको select कर लेता हूँ इसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर रहा हूँ है तो उसके बाद सेव पे यह सेव जाएगा यह लेया वाल में प्राइगे वाह क्या वाल है इस दिखे तोड़ा प्लागर के बत्रफ़ाइगे जिस तरफ या गुवाएगे आपको दिखेगा कर दो जाएगे झाल प्लागर के बत्रफ़ाथ जाएगे जिए प्लागर के बत्रफ़ागे जिएजय हुआ है